Hey guys welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो अभी आज मैं फिर एक recipe लेके आई हूँ आप लोग के साथ, सोची मैं शेयर करती हूँ आप लोग के साथ। और वो recipe है कढ़ी और पकौड़ा, यानी कि हम लोग उसको कढ़ी बड़ी बोलते हैं। कढ़ी बड़ी का recipe है और वो आप लोग के साथ शेयर करूँगी अभी। और वो एकदम आसान तरीका से हम लोग बनाएँगे और सिंपल सा बनाएँगे। चलिए तो आप लोग के साथ वीडियो शेयर करती हूँ। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट करिए और फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करिएगा। और चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अभी दोपहर का टाइम हो गया है और आज खाने में हम बनाएंगे कढ़ी चावल। तो सोचिए आप लोग के साथ शेयर करते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम एक बर्तन लिए हैं और उसमें हम बेसन निकालेंगे। तो ये चना का बेसन है और इसी से हम पकौड़ा बनेंगे। सिंपल वाली पकौड़ा बनाएंगे, इसमें प्याज वगैरह कुछ भी नहीं डलेगा। तो यहाँ पे हम बेसन निकाल लिए, आप अपने हिसाब से बेसन लें, अब जितना क्वांटिटी में आपको बनाना है उस हिसाब से। उसके बाद इस यहाँ पे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल रहे हैं। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे। अगर आपके पास मंगरेल है तो वो भी आप डाल दीजिए, मेरे पास नहीं था तो मैं नहीं डाली हूँ। उसके बाद यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर हम आधी चम्मच ऐड करेंगे। और आपके पास वैसे भी जीरा पाउडर है, बिना भुना ही हो तो आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन जीरा पाउडर डालने से थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आता है। उसके बाद इसमें हम धीरे धीरे पानी ऐड करेंगे और इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। और अगर हम जितना अच्छे से आप इसे मिलाएंगे उतना अच्छा पकौड़ा बन के तैयार होगा और उतना सॉफ्ट पकौड़ा बनेगा। अगर आपका ये बेसन अच्छे से नहीं मिलेगा तो आपका पकौड़ा अच्छा नहीं बनेगा, वो फूलेगा ही नहीं। तो इसीलिए तब तक मिलाएंगे, लगभग पाँच से सात मिनट तक इसको हम मिलाएंगे, तब तक जब तक कि बेसन हल्का ना हो जाए और थोड़ा सा फूल ना जाए। उसके हम उसको हम अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद पकौड़ा बनाएंगे तो बहुत ही सॉफ्ट पकौड़ा बनेगा और तुरंत ही वो और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो चलिए इसको पहले मिला लेते हैं। तो ये देखिए हो गया है मेरा। तो अब यहाँ इधर हम कढ़ाई चढ़ाए हैं, कढ़ाई में तेल डालें हैं, तेल को हम गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें हम पकौड़ा तलेंगे। तो एक ठो हम देख के इसमें देखते हैं कि मेरा पकौड़ा फूल रहा है कि नहीं। अगर पकौड़ा फूल जाएगा तो ठीक है, नहीं फूलेगा तो आप बेसन को फिर से मिलाइए दो तीन मिनट तक, उसके बाद ही आप बनाइए, नहीं तो आपका पकौड़ा अच्छा, kadhi pakoda अच्छा नहीं बनेगा। तो ये देख लीजिए मेरा पकौड़ा फूल गया। तब हम सारे पकौड़े को तलेंगे इस तरह से छोटा छोटा डाल करके।
तो यहाँ पे मेरा सारा पकौड़ा बन के तैयार हो गया। तो अब हम बनाएँगे कढ़ी। उसके लिए हम कढ़ाई चढ़ाएँ, उसमें तेल डालें, उसमें हम डालेंगे सूखी लाल मिर्च, पचफोरन और सरसों। उसके बाद यहाँ पे हम एक चुटकी हींग डालेंगे। हींग जो होता है वो कढ़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है। उसके बाद यहाँ पे हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और प्याज, टमाटर कट करके रखी हूँ तो इसे मैं डालूँगी और इसे अच्छे से भूनेंगे। हम पहले प्याज, हरी मिर्च और लहसुन को अच्छे से भूनेंगे। और आप जब भी कढ़ी बनाएँ तो एक चीज़ का आप ज़रूर ही ध्यान रखें कि उसमें पचफोरन और हींग बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है उससे। तो यहाँ पे मेरा प्याज भुन चुका है तो इसमें अब हम टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर ऐड करने के बाद साथ में यहाँ पे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे नमक दिए हैं, उसके बाद यहाँ पे एक चम्मच लगभग हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लगभग धनिया पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर हम ऐड करेंगे और इसको हम अच्छे से भूनेंगे। आप चाहें तो धनिया पाउडर ना भी डाल सकते हैं, बट मैं डालती हूँ। मेरा जो मतलब कढ़ी का बनाने का स्टाइल है वो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। मैं जैसे बनाती हूँ वैसे शेयर कर रही हूँ आप लोग के साथ, इस वजह से। उसके बाद यहाँ पे ये मेरा भून चुका है तो इसमें हम डाल देंगे अब पानी। तो यहाँ पे मैं पानी जितना मुझे कढ़ी चाहिए उस हिसाब से मैं पानी डाली हूँ और ये पानी मेरा खौल चुका है अच्छे से। तो इसमें अब हम पकौड़ा ऐड करेंगे और अभी मैं बेसन नहीं डाली हूँ क्योंकि आप जैसे पकौड़ा पहले डाल के थोड़ा देर आप इसे पकाते हैं तो पकौड़ा बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाता है और बहुत ही अच्छा बनता है। तो इसे हम थोड़ा देर ढक देंगे दो तीन मिनट। दो तीन मिनट के बाद इसको हम चेक कर रहे हैं। तो ये फूल रहा है मेरा पकौड़ा और उसके बाद यहाँ पे अब हम बेसन डालेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा बेसन लिए हैं, उसमें पानी मिलाएँगे और इसे अच्छे से मिक्स करके और इसे हम ऐड कर देंगे। और इस टाइम अच्छे से चलाते रहेंगे, चलाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे, नहीं तो उसमें गांठ पड़ जाएगी। तो अच्छे से हम चलाते रहेंगे और इसे अच्छे से पकने देंगे। लगभग दो तीन चार मिनट तक तो ज़रूर ही पकने देना चाहिए, नहीं तो बेसन का टेस्ट आ जाएगा। तो ये देखिए मेरा ये खौल रहा है, इसे हम चलाते रहेंगे और इसे हम इस तरह से पकाएँगे। उसके बाद इसमें हम क्या करेंगे, दही ऐड करेंगे। जब तक कढ़ी में दही ना ऐड करें तब तक कढ़ी का मज़ा ही कहाँ है। कढ़ी में दही ऐड करने से ही kadhi pakoda बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे हम डाल दिए हैं और आप चाहे तो कढ़ी डालने के बाद तुरंत बंद भी कर सकते हैं, बट मैं थोड़ा देर अभी पका रही हूँ। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे छोटी चम्मच लगभग गरम मसाला। आप अगर गरम मसाला नहीं डालना चाहते हैं तो आप ना डालें, लेकिन मुझे गरम मसाला डालना अच्छा लगता है। मैं जैसे बनाती हूँ उस हिसाब से मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है, इसलिए आधी चम्मच मैं गरम मसाला ऐड कर दी हूँ और मेरा करी बन के हो गया तैयार। तो हम इसको बंद कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम तड़का लगाएँगे। तो यहाँ पे हम सरसों तेल लिए हैं, उसमें थोड़ा सा जीरा ऐड किए हैं, थोड़ा सा कलर के लिए हम कश्मीरी मिर्च ऐड करेंगे और इसे हम डाल देंगे। देख लीजिए बन के मेरा कढ़ी पकौड़ा हो गया ना तैयार, कितना अच्छा लग रहा है। आप लोग भी एक बार ज़रूर ही ट्राई करिएगा। तो चलिए हम सर्व करके दिखाते हैं आप लोग को और बहुत ही अच्छा सा बन के तैयार हुआ है। तो एक बार ज़रूर ही आप लोग ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। और एक अभी आप लोग को हम दिखाते हैं जो मेरा कढ़ी पकौड़ा कैसा बना है, सॉफ्ट बना है या नहीं है। तो ये देख लीजिए आप लोग, ये बिल्कुल सॉफ्ट बना है। तो एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई कीजिए। recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और।